Hello friends, welcome to my channel Mama kitchen with Charles Masti. आज हम आपके लिए सर्दियों की बहुत ही अच्छी वाली रेसिपी लेकर आए हैं, instant moong dal halwa, जो बहुत जल्दी बन जाएगा। भिगोने का भी झंझट नहीं और पीसने का भी झंझट नहीं। तो इसमें हम चलो बनाना शुरू करते हैं। ये दाल को हमने अच्छे से धो लिया है, धो करके अच्छे से इसका पानी जो था वो निकाल लिया है। दो बार आप दाल को अच्छे से धो लें और उसका पानी जो है वो अच्छे से पूरा निकाल दें। तो ये हमने एक चम्मच से भी कम हमने घी लिया है, इसमें हम दाल को सेक लेंगे। हमने दाल को भिगोया नहीं है। ये दाल ऐसे भी हलवा बहुत वैसा ही बनता है जैसे भिगो कर हम बनाते हैं, उस वही टेस्ट इस तरह से आता है और ये बहुत जल्दी और फटाफट बन जाता है। तो दाल को हमने इसमें डाल लिया अच्छे से, इसका पानी अच्छे से पूरा निकाल दें। ये छलनी में हमने डाला था इसको, जिससे इसका पानी पूरा निकल गया है और अब हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। दाल को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। दाल कच्ची नहीं रहनी चाहिए और बहुत कम ही घी में ये सिक जाती है, इससे कम में भी सिक जाती है। और बाद में जो ये घी है हमारा, ये भी इसी में यूँ ही बच भी जाता है। तो धीरे धीरे हमें इसे हिलाते हुए सेकना है। सर्दियों में हमें हलवा खाना भी बहुत अच्छा लगता है, सबको पसंद होता है और फटाफट बन बन जाए तो उसमें बात ही क्या है, भिगोने के झंझट वगैरह नहीं हो। तो, तो ये देखिए हल्का हल्का हिलाते हुए हम इसे सेक लेंगे। ये जो हमारी इस तरह ये दाल है, ये हमारी दस मिनट में भुन जाती है। आप बिना घी के भी इसे भून सकते हैं, वो भी जल्दी भुन जाती है। ये देखिए कलर दाल का चेंज हो गया है और घी छोड़ने लग गई है। हमारी जो दाल है वो जब सिक जाएगी वो घी छोड़ने लग जाती है। ये देखिए अच्छे से सिक गई है और कलर भी इसका गोल्डन ब्राउन हो गया है। ये देखिए इसके सिक जाने का मेन तो यही है पहचान कि ये घी छोड़ने लग जाती है। ये देखिए जो हमारी दाल है अच्छे से भुन गई है। ये देखिए घी दाल में से बाहर आ रहा है, तो यानी दाल हमारी सिक चुकी है। अब हम इस दाल को एक बर्तन में निकाल कर थोड़ा ठंडा करेंगे और ये थाली में हम इसे निकाल लेंगे।
दाल को अच्छे से निकाल कर कुछ देर के लिए 10 से 15 मिनट के लिए, नहीं 10-15 मिनट के ये हल्की थोड़ी सी ठंडी हो जाए बस। चार पाँच मिनट में ही ठंडी हो जाएगी। चार पाँच मिनट के लिए हम इसे निकाल कर रख देंगे। थाली में हमने रख दिया और ये देखिए घी हमारा नीचे बच गया है। इसे में हम बाद में हलवा बनाएँगे, इस कढ़ाई को रहने देंगे। तो ये दाल को हमने जार में डाल लिया है और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। देखिए दाल हमारी जो है, ये देखिए पीस गई है दाल हमारी। इसी तरह से हम दो बार में इस दाल को हम पीस लेंगे। दाल थोड़ी ज़्यादा थी, दाल हमने 500 किलोग्राम दाल ली थी, आधा किलो दाल जो थी वो हमने ली है। ये देखिए दाल हमारी पीस कर रेडी हो गई है और इधर जो कढ़ाई हमने पहले रखी थी उसी में हमने एक जो सब्जी वाली चम्मच होती है ना हमारे बड़ी चम्मच, उस वो एक चम्मच हमने घी की डाली है। घी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। घी और शुगर का टेस्ट सबका अलग अलग होता है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। बाकी शुगर जो है ना 500 ग्राम हमने दाल ली है तो इसमें 500 ग्राम ही शुगर हमें ऐड करेंगे, उसका मेज़रमेंट होना ज़रूरी है। बाकी घी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये देखिए इसमें भी एक चम्मच घी में भी बहुत अच्छे से बन जाता है और बाद में ही घी छोड़ता भी है जब हम इसमें दूध डालते हैं तो। बड़ी चम्मच एक घी की हमने डाली है। तो ये देखिए इसको भी हम दस मिनट तक भून लेंगे, सेक लेंगे मतलब। देखिए ये भी हमारा अच्छे से सीख गया है। दस पंद्रह मिनट सेक लेने के बाद जो हमारी दाल थी ये अच्छे से सीख गई है। तो ये हमने 500 किलोग्राम दाल ली है। इसमें हम ये 500 किलोग्राम दाल लिया तो एक किलोग्राम हमने दूध लिया है। दूध को हमने अच्छे से गर्म करके उबाल लिया है। गर्म करना है दूध को। ये हमने फुल क्रीम दूध लिया है, आप मलाई भी डाल सकते हैं इसमें दूध के साथ साथ। तो ये हमने फुल क्रीम दूध लिया है तो मलाई की ज़रूरत नहीं है। इसको हमने अच्छे से गर्म करके तब डालना है दूध को। अब अच्छे से इसको हिलाते हुए इसे मिक्स कर लेंगे और इसको धीमी आंच पे पकने के लिए रख देंगे तो देर के लिए छोड़कर। देखिए हलवा जो हमारा है जी, इसमें हमने ड्राई फ्रूट्स सेके नहीं है ना, इसलिए दूध के साथ ही हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, जिससे वो अच्छे से पक जाए और टेस्ट उनमें अच्छा आए। तो ये हम 500 ग्राम दाल ली थी तो 500 ग्राम ही हमने चीनी ऐड करी है इसमें। जितनी दाल लेनी है उतनी ही शुगर ऐड करनी है हमें। शुगर को हमने इसमें ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। शुगर को अच्छे से मिक्स कर देंगे। शुगर की थोड़ी हल्की पिघल जाएगी तो अच्छे से बनेगी। शुगर मिक्स करने के बाद भी अच्छे तरीके से इसे मिक्स करके फिर हम कुछ देर के लिए इसे फिर पकाएँगे। कुछ देर के लिए हम इसे छोड़ दें या बीच बीच में इसे हिलाते भी रहना है। शुगर डालने के बाद तो हमें इसे देखते रहना है, नहीं तो नीचे हो जाता है। तो ये देखिए हलवा हमारा बन रहा है। ये हलवा बहुत ही टेस्टी और बेस्ट लगता है। आप ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and bell icon को ज़रूर दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और ये देखिए हलवा हमारा लगभग बन गया है। आप चाहें तो इस टाइम पर थोड़ा घी इसमें और ऐड कर सकते हैं, उससे टेस्ट और भी अच्छा है। पर घी बहुत ज़्यादा ऊपर आ जाता है तो वो जमने लग जाता है, इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं डाला। बाकी आप डालें तो डाल भी सकते हैं, जिससे अब घी इसमें इस टाइम पे ऐड करेंगे तो ये उतर भी अच्छे से जाता है। अब हम इसे बर्तन में निकाल लेते हैं। हलवा हमारा बनकर रेडी है। तो ये देखिए, हलवे को हम सर्व निकाल लेंगे और हलवे को अच्छे से निकालें, नहीं तो ये देखिए, अब हम इसे थाली में अच्छे से जमाएँगे और इसकी चक्की काट लेंगे। ये देखिए, थाली में हमने इसे अच्छे से जमा लिया है और हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत टाइम तक ख़राब नहीं होता है और सर्दियों में मज़े से खा सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स हमने इस पर लगा दिया है। तो बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Happy watching, thanks for watching.